दोस्तों Samsung ने अपने Samsung Galaxy M10 के बाद अपना एक new smartphone इंडिया में launch करने जा रहा है जिसका नाम होने वाला है Samsung Galaxy M10s तो दोस्तों आज की वीडियो में लोग बात करेंगे Samsung Galaxy M10s के फीचर के बारे में तो अगर आप इंट्रेस्टेड है यह फीचर जानने के लिए तो इस वीडियो में सुरू से लेके अंतक बने रही है और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बाद विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत बूलिएगा तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को सुरू करते हैं बात करें दोस्तों इस स्मार्टफोन के फीचर के बारे में तो यहां पे हमें इस स्मार्टफोन में फार चार्जिंग का सपोर्ट यूस भी टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है यहां पे बात करें इस स्मार्टफोन में प्रोसेसर के बारे में तो इस स्मार्टफोन में जो हमें प्रोसेसर देखने को मिलेगा वो होगा स्नैप डैगन 725 का प्रोसेसर इस स्मार्टफोन में हमें देखने को मिल जाएगा बात किया जाए जोस्तो इसके डिस्प्ले साइज के बारे में तो यहाँ पर हमें 6.4 इंच की Full HD के साथ इस स्मार्टफोन में डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा इसी के साथ दोस्तो यहाँ पर बात किया जाए इसके रैम के बारे में तो इस smartphone में हमें 3GB RAM के साथ 32GB का storage देखने को मिल सकता है बात क्या जाए दोस्तो इसके rear camera के बारे में तो यहाँ पे हमें 2 rear camera देखने को मिल जाएंगे जिसमें से एक camera होगा 13MP का यहाँ पे जो दूसरा camera होने वाला है वो होगा 5MP का इसके साथ जोसरा बात क्या जाए इसके front camera के बारे में तो यहाँ पे हमें 8MP का front camera भी देखने को मिलने वाला है बात क्या जाए जोस्तो इस smartphone के battery capacity के बारे में तो यहाँ पे हमें 4000 mh की battery capacity Samsung Galaxy M10s में देखने को मिल जाएगा बात क्या जाए इसके launch date of price के बारे में इंडिया मार्केट में जो इसका price होगा वो होगा 9,990 रुपे बात कर इसके launch date के बारे में तो यह इंडिया में launch होने जा रहा है 27 सक्तूबर 2019 को I hope दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई होगी तो like करना मत भूलेगा चैनल पर पहली वाव विजिट कर रहे हो और ऐसी news update रोज पाना चाते हो mobile से related तो हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलेगा तो इस वीडियो में इतना ही